हरिओम नमो नमः। आप सभी का BHU Pathshala में हार्दिक स्वागत है। मैं हूं अभिषेक भार्गव। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि हम लोग विगत दिनों से हमारी जो क्लासेस है, हमारी क्लास चल रही है और उसी क्रम में हम लोग का जो पहला यूनिट था वो पहला यूनिट समाप्त हो चुका है। जो CUET का, जो पीजी का, जो एमए संस्कृत का जो कोर्स है, जो क्लास है, वो क्लास में हम लोग की जो पहला यूनिट है सिलेबस के अनुसार, उस पहले यूनिट का संपूर्ण जो सारा था वो सारे पहले पहले यूनिट हमारी पूरी समाप्त हो गई है और हम आगे अपनी यूनिट तैयार करते हैं, उसकी तैयारी करते हैं। हम आपसे साझा करने आए हैं ये बात कि आखिर जो एमए संस्कृत की है ये तैयारी तैयारी हम लोग करें कैसे, कैसे तैयारी होनी चाहिए, तो इस बारे में हम लोग थोड़ा चर्चा परिचर्चा कर लेते हैं। जैसे आप सभी को पता है कि N T U G C N T A जो है वो CUET तैयारी करा रही है, परीक्षा कराएगी, क्षमता परीक्षा कराएगी और उस परीक्षा के अनुरूप पेपर का पैटर्न क्या होगा, कैसे पेपर आएंगे, क्या होगा, किस तरीके से हम लोग तैयारी करें, इतनी सारी पुस्तकें लगी हैं, क्या सारे पुस्तकों को हम शुरू से पूरा पढ़ें, समय है कि नहीं है, ये सब हम लोग को देखना पड़ेगा। भाई इतनी सारी पुस्तकें लगी हैं, आपका पूरा वेद का टॉपिक लगा है, ब्राह्मण लगा है, आरण्यक लगा है, उपनिषद लगा, लगा है, आपके दर्शन लगे हैं, तो क्या जितने दर्शन में जितने ग्रंथ लगे हैं, अन्नम भट्ट के तर्क संग्रह हो जाए, चाहे सांकारिका हो जाए, ईश्वर कृष्ण मिश्र, ईश्वर कृष्ण की सांकारिका हो जाए, तो क्या ये सब जो ग्रंथ हैं, क्या पूरे ग्रंथ हमको पढ़ना है? अवश्य पढ़ना है। अच्छा, समय है क्या हमारे पास? वो आपको मैनेज करना है कि समय है कि नहीं है। इस प्रकार से हमको समय के हमको जो समय है उस समय के अंदर, मान लीजिए हमको 10 दिन का समय है, तो 10 दिन के अंदर हमें किस प्रकार से हमें अपनी तैयारी करनी है कि हमारी तैयारी भी हो जाए, हम कंटेंट को भी पढ़ लें, उसमें कुछ हम प्रैक्टिस भी कर लें, और उसके बाद हमारे पास एक दिन का ऐसा भी समय बचे कि हम पूरा दोहरिया भी सकें, मतलब पूरा एक शुरू से लेकर के अंत तक सांगो पांग हम लोग पूरे का हम लोग एक बार रिवीजन कर लें। तो क्या इस प्रकार की जो हम लोग की पढ़ाई का जो तरीका है उस तरीके को हम लोग को बनाना है, इसीलिए मैं आपसे साझा करने के लिए यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ। और <clears throat> हम लोग देखते हैं कि जैसा मैंने अभी बता ही दिया कि पहला यूनिट हम लोग का समाप्त हो गया है, दूसरी यूनिट जो है, तीसरी यूनिट और चार यूनिट, चौथी यूनिट, चार यूनिट में पीजी एमए के जो सिलेबस है संस्कृत का वो चार यूनिट में है। अंतिम यूनिट जो चौथी यूनिट है उसमें आपका अभिज्ञान शाकुंतलम लगा है। तो क्या अभिज्ञान शाकुंतलम में आपको सात अंक सातों अंक पढ़ने हैं? जी हाँ, अभिज्ञान शाकुंतलम का आपको सातों अंक पढ़ने हैं। लेकिन अभिज्ञान शाकुंतलम का जो सात अंक है उसमें से चौथा अंक अत्यधिक महत्वपूर्ण है। उस चौथे अंक को आपको ढेर बढ़िया से आपको तैयारी करनी है, पढ़ना है। उसके बाद आपको एक से लेकर के चार अंक की जितने श्लोक हैं, श्लोक को बढ़िया से पढ़ना है, उसमें सूक्तियाँ कौन कौन सी आ सकती हैं, सूक्तियों को आपको देख लेना है। इसके बाद किस श्लोक में कौन सा छंद है, कौन सा अलंकार, इस अलंकारों को भी देख लेना है, क्योंकि एग्जाम में पूछने वाला जो एग्जामिनर है वो आपके और हमारी इच्छा से नहीं पूछेगा, क्योंकि परीक्षा को कहते ही है कि परस इच्छा परीक्षा, जो दूसरे की इच्छा उसी को परीक्षा बोलते हैं। तो उस परीक्षा के अनुरूप हमको और आपको तैयारी करनी है। आगे आपका आता है नीति शतक। नीति शतक आपका भर्तृहरि का है। अब भर्तृहरि के जो नीति शतक है, नीति शतक में कितने आपके श्लोक हैं, सारे श्लोकों को पढ़ना है। उसमें से जो महत्वपूर्ण है वो श्लोक मैं पढ़ा रहा हूँ इस BHU पाठशाला के इस प्लेटफॉर्म पे। आप लोग चाहें तो यहाँ पर जुड़ सकते हैं और नहीं चाहें तो कोई बात नहीं, पुस्तक आप लेके पढ़ सकते हैं स्वतः स्वतः से ही। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो भगवत गीता है, श्रीमद् भगवत गीता, आप श्रीमद् भगवत गीता में हमको अट्ठारह अध्याय हैं, क्या अठारहवां अध्याय पढ़ना, अठारह अध्याय में कितने श्लोक हैं इत्यादि। तो इस प्रकार के जो हमारे मोटे मोटे जो ऊपरी सतह है, उस ऊपरी सतह को हमको स्पर्श कर लेना है परीक्षा की दृष्टि से। और बाकी जो विशेष रूप से, तो विशेष रूप से आपको कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि ईश्वर सभी जगह रहता है, लेकिन वायु सभी जगह रहती है, लेकिन ईश्वर से मिलने के लिए एक विशेष स्थान निश्चित होता है, जैसे कि मंदिर। और एक जो वायु होती है, वायु भी संपूर्ण पर्यावरण में, संपूर्ण वायुमंडल में व्याप्त है, लेकिन जब साइकिल का टायर पंचर हो जाता है तो हवा भरवाने के लिए साइकिल के दुकान पे ही जाना पड़ता है। इसलिए खूब आप जानते हैं, खूब विद्वान है, खूब ज्ञान है, सारे पुस्तक में सारे ज्ञान है, लेकिन हमें एग्जाम को क्रैक करना है, एग्जाम को कैसे हम क्रैक कर सकते हैं, इसके लिए आपको कहीं ना कहीं जाना है तो, और जाना ही चाहिए, क्योंकि वो लोग स्ट्रेटजी बताते हैं, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी बोलते हैं। तो उस अंग्रेजी के माध्यम से जो हमारी स्ट्रेटजी है, लड़ाई है, जो परीक्षा को क्रैक करने की, उस परीक्षा की लड़ाई को हम लोग किस प्रकार से अपने सुचारू रूप से जारी रखें, इसके लिए हमको कहीं ना कहीं जाना चाहिए और हमको तैयारी अपनी एकदम दृढ़ता से तैयारी हमारी हो। इसके लिए मैं आप सभी से फिर से एक बार सुझाव दिए देता हूं कि BHU पाठशाला में मैं तैयारी करा रहा हूं, आप लोग की इच्छा है तो आप लोग से ज्वाइन कर सकते हैं। और आप मेरे पीछे देख रहे होंगे कि लिखा है कि EMA की तैयारी कैसे करें, तो एक नंबर भी लिखा है, उस नंबर पे आप लोग देख सकते हैं nine five one nine three eight three two seven two, ये आपका नंबर है। इस नंबर पे आप सभी लोग जा करके और अपना इस पर तैयारी कर सकते हैं, एक बारे में पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं आप। और रही बात पढ़ाने की, तो मैं पढ़ा रहा हूँ, वहाँ देखिए, आनंद आएगा आपको। तब तक के लिए मिलते हैं, हरिओम, नमो नमः, महादेव।